हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यू बॉर्न एकेडमी में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। Class 10th के अंतर्गत साइंस का यह फोर्थ चैप्टर चल रहा है, जिसका नाम है carbon and its compound, carbon और उसके यौगिक। इससे पहले हम इस चैप्टर के सिक्स वीडियो देख चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम कार्बन की जो चेन्स है, ब्रांच और जो रिंग है, कार्बन कार्बन के बीच जो चेन बनती है, स्ट्रेट चेन बनती है, ब्रांच बनती है उसकी, ठीक है, और या जो रिंग के फॉर्म में कार्बन एटम जुड़े होते हैं उसको डिस्कस करेंगे। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको पूरी वीडियो मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं carbon and its compound part seven, chain branches and rings, ठीक है, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, श्रृंखलाएं, शाखाएं एवं वलय। रिंग को हिंदी में वलय बोल सकते हैं। In the earlier section we mentioned the carbon compounds methane, ethane and propane containing respectively one, two and three carbon atoms. इससे पहले हमने याद रखोगा आपको कार्बन मीथेन का स्ट्रक्चर सी एच फोर था, तो इस ढंग से हमने मीथेन का फॉर्मूला बनाया था, ठीक है। उसके बाद हमने इथेन का फॉर्मूला में कार्बन एटम कितने थे, दो, तो कार्बन और कार्बन के बीच हमने सिंगल बॉन्ड दिखाया था और उसके साथ तीन हाइड्रोजन एटम हमने अटैच किए हुए थे, तो ये इथेन का स्ट्रक्चर था। ऐसे क्या होगा आपके पास प्रोपेन का स्ट्रक्चर भी होगा, ठीक है, तीन कार्बन एटम, तो ये प्रोपेन का स्ट्रक्चर था इस ढंग से, ये हाइड्रोजन एटम और ये हाइड्रोजन एटम, तो इस ढंग से क्या था, प्रोपेन का स्ट्रक्चर था। तो यहाँ पर कितने कार्बन एटम है, तीन कार्बन एटम है। प्रोपेन में कितने कार्बन एटम है, तीन, मीथेन में एक, इथेन में दो, प्रोपेन में तीन। Such chains of carbon atoms are contain tens of carbon atoms, ठीक है। इस तरीके से क्या होता है, इसमें दस कार्बन एटम्स के साथ क्या हो सकते हैं, दस, दसों कार्बन एटम क्या हो सकते हैं, दस कार्बन एटम से भी ज़्यादा क्या हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, ठीक है। The names and structure of six of these are given in table four point two, ठीक है। फोर पॉइंट टू में छह कार्बन एटम के नाम आपको दिए गए हैं, उनके फॉर्मूले और उनके नाम, ठीक है, और उनकी संरचना स्ट्रक्चर जो होंगे उनको स्ट्रक्चर को, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा डायग्राम उतने अच्छे तरीके से नहीं बन पाए तो हम यहाँ पर स्ट्रक्चर मैं खुद ही बना दूंगा। यहाँ पर मीथेन, मीथेन का फॉर्मूला पहले बता चुका हूँ, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ये मीथेन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। दूसरा क्या हमारे पास इथेन, दूसरा क्या हमारे पास इथेन, तो कार्बन और कार्बन के बीच क्या होता है, सिंगल बॉन्ड, ठीक है, और प्रत्येक कार्बन एटम के साथ तीन हाइड्रोजन एटम जुड़े हुए रहते हैं। तो ये किसका स्ट्रक्चर है, इथेन का, सी टू एच सिक्स, ठीक है। दूसरा वाला कार्बन एटम। उसके बाद क्या होगा, प्रोपेन, तो प्रोपेन का स्ट्रक्चर में तीन कार्बन एटम आएंगे, इसको मैं पहले बता चुका हूं, तो ये प्रोपेन का स्ट्रक्चर हो जाएगा, एक कार्बन एटम, दूसरा कार्बन एटम, तीसरा कार्बन एटम, ठीक है। तो ये तीन कार्बन एटम है, कौन कौन से, वन टू थ्री। जो टर्मिनल कार्बन एटम है, जो अंतिम सिरे पर कार्बन एटम, उसके साथ तीन हाइड्रोजन एटम जुड़े हुए हैं, तो ये कार्बन एटम देख रहे हैं, इसका वन पर देखो, इस पर तीन हाइड्रोजन एटम ये जुड़े हुए हैं, ठीक, कितने हाइड्रोजन एटम जुड़े हुए इसके साथ? तीन हाइड्रोजन एटम इसके साथ अटैच्ड हुए हैं। बीच वाला जो कार्बन एटम है ये वाला, इस पे कितने दो हाइड्रोजन एटम, एक ऊपर की तरफ है एक नीचे की तरफ, ठीक है। तो दो हाइड्रोजन एटम आप इस पे देख पा रहे हैं। और जो अंतिम सिरे पर कार्बन एटम है इसके साथ तीन हाइड्रोजन एटम जुड़े हुए हैं, एक दो और तीन हाइड्रोजन एटम इसके साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये किसका स्ट्रक्चर है? प्रोपेन का। ब्यूटेन में क्या होगा? ब्यूटेन के स्ट्रक्चर में हम दो हाइड्रोजन एटम फिर जोड़ देंगे, एक कार्बन एटम और जोड़ देंगे, तो ये आ जाएगा ब्यूटेन, ठीक है। कितने कार्बन एटम होंगे इसमें? चार, वन टू थ्री फोर। अंतिम सिरे के जो कार्बन एटम है उसमें कितने हाइड्रोजन एटम जुड़े हुए हैं? तीन। इसको याद रखिएगा, जहां पर भी आप अंतिम कार्बन एटम दिखाएंगे, चाहे चेन में हो चाहे ब्रांच में हो चाहे स्ट्रेट चेन हो, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, अंतिम कार्बन एटम पे तीन तीन हाइड्रोजन एटम होंगे। अगर क्या होगा, एल्केन होगा तो मतलब सैचुरेटेड कंपाउंड होंगे तो उसमें तीन हाइड्रोजन एटम जुड़े हुए रहेंगे। अब इसके बाद क्या होगा, ब्यूटेन के बाद पेंटेन, तो इसमें कार्बन एटम फिर जोड़ा हमने इसके साथ, कितने हाइड्रोजन एटम जोड़ दिए हमने इसके साथ, तीन हाइड्रोजन एटम और जोड़ दिए, ठीक है, ये वाला टर्मिनल हो जाएगा। फिर इसके बाद क्या है, पेंटेन के बाद हेक्सेन आएगा, फिर कार्बन एटम जोड़ा हमने इसके साथ, कितने हो जाएंगे, छह हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन एटम फिर जुड़ जाएंगे। तो इस ढंग से क्या होगा, हम स्ट्रक्चर को बना सकते हैं, methane, ethane, propane, butane, pentane and hexane. तो कैसे यहाँ पर कार्बन एटम जोड़ा हमने और कैसे हाइड्रोजन एटम, उसको हमने स्ट्रक्चरली यहाँ पर दिखा दिया। But let's take another look at butane. हम ब्यूटेन की स्ट्रक्चर की बात करते हैं, ठीक है, उसका कुछ अन्य तरीके से भी हम उसकी संरचना को बना सकते हैं, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। If we make the carbon skeleton with four carbon atoms, we see the two different selections are possible. देखो एक तो हमने यहाँ पर दिखा रखा है कैसा, कार्बन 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 कार्बन, चार कार्बन एटम हमने स्ट्रेट चेन के साथ दिखा रखे हैं। उसके अलावा हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं, कार्बन कार्बन इसके साथ ये कार्बन एटम, इसके साथ कार्बन एटम और इसके साथ कार्बन एटम, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम कार्बन को जुड़ा सकते हैं। तो ये वाला जो कार्बन एटम है बीच वाला, ये वाला जिसको मान सकते हैं, तो इस पे कितने कार्बन एटम जुड़े हुए हैं, तीन कार्बन एटम, एक दो तीन कार्बन एटम क्या है इसके साथ जुड़े हुए हैं। जबकि यहाँ पर क्या था, एक स्ट्रेट चेन सीधी संग्रह में हमने यहाँ पर दिखा रखा था। तो इस तरीके से भी क्या कर सकते हैं, हम कार्बन एटम को हाइड्रोजन एटम के साथ जोड़ सकते हैं। अब देखो इसको हम पूरा स्ट्रक्चर में यहाँ पर ड्रॉ करते हैं, filling the remaining valencies with carbon hydrogen given us, ठीक है। तो इसके बाद क्या संरचना बनेगी उसको मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है, ये वाला पार्ट था। तो इसके साथ तो हमने हाइड्रोजन एटम जोड़ा, ये वाला पार्ट, ये हाइड्रोजन एटम, ये हाइड्रोजन एटम, तीन हो गए। इसके साथ दो हाइड्रोजन एटम आएंगे बीच वाले के साथ, इस बीच वाले के साथ भी दो हाइड्रोजन एटम आएंगे, ठीक। और इस अंतिम पर जो कार्बन एटम होगा उसके साथ कितने हाइड्रोजन एटम आएंगे, तीन हाइड्रोजन एटम। इसको मैं पहले ही बता चुका हूँ, ब्यूटेन का स्ट्रक्चर आप पहले भी देख चुके हैं, तो इसको मैंने सिंपल ऐसे ही बना दिया, थोड़ा सा क्लियर कर दीजिएगा। अब यहाँ पर देखो ये जो कार्बन एटम है इसमें देखो इसके साथ कितने हाइड्रोजन एटम आएंगे, तीन। अंतिम सिरे पर हाइड्रोजन एटम है तो उस पर कितना आते हैं, तीन, इसको याद रखिएगा। तो ये भी अंतिम सिरे पर है तो इस पर भी कितने हाइड्रोजन एटम आएंगे, तीन हाइड्रोजन एटम इसके साथ जुड़े हुए रहेंगे, ठीक है। ये हमने तीन हाइड्रोजन एटम यहाँ पर दिखा दिए।
ये अंतिम सिरे कार्बन एटम है तो इसके साथ भी कितने हाइड्रोजन एटम जुड़े रहेंगे, तीन हाइड्रोजन एटम, ठीक है। तो इस पर क्या कर दिया आपने, तीन हाइड्रोजन एटम जोड़ दिए। अब जो बीच वाला है, ये वाला कार्बन एटम, ठीक है, इसको देखिएगा, तो इस कार्बन एटम पे कितने हाइड्रोजन एटम आएंगे, ये इसकी वैलेंसी के हिसाब से देखा जाएगा। देखो इस कार्बन पे कार्बन के अपने इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन विन्यास क्या होता है, दो चार, तो आउटरमोस्ट शेल है, यानी सबसे बाहरी जो कक्षा होती है उस पर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन। तो कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन अपने थे, पांचवें इलेक्ट्रॉन इस कार्बन एटम से आया, ये वाला जो बॉन्ड दिखा रखा हमने, ठीक है। छठा इलेक्ट्रॉन ये वाला कार्बन एटम से आया, ठीक है, जो सिंगल बॉन्ड से दिखा रखा है। सातवां इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा, तो ये दिखा रखा है। अब बचा कितना, एक। कार्बन को अपने ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, एक। तो एक हाइड्रोजन एटम हम इसको यहाँ पर जोड़ सकते हैं, तो ये हम हाइड्रोजन एटम ने जोड़ दिया। तो ये वाला जो कार्बन एटम था इस पर कितना हाइड्रोजन एटम जुड़ा रहेगा, केवल एक ही हाइड्रोजन एटम जुड़ा रहेगा। तो इस ढंग से क्या होगा, जो मीथेन है, तो पहला वाला जो स्ट्रक्चर था वो क्या था हमारे पास, स्ट्रेट चेन थी, जबकि ये वाली संरचना कौन सी थी, ब्रांच, ठीक, कौन सी कर दी हमने, ब्रांच कर दिया ना, उसकी शाखा बना दी। We see that both these structures have the molecular formula same. ऐसे जो कंपाउंड थे इनका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला था वो क्या था, same, C four H ten. Such compounds with identical molecular formula but different structure are called structural isomers. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है यहाँ पर, ठीक है। तो हमने क्या कहा, ऐसे परमाणु या ऐसे यौगिक जिनकी संरचना क्या होती है, एक जैसी होती है, बट उनका क्या होगा, जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, जो मतलब उनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला एक जैसा होगा, बट उनकी संरचना क्या होगी, अलग होगी। उन्हें क्या बोलते हैं हम, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बोलते हैं। उन्हें क्या बोलते हैं हम, स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं हिंदी में, संरचना, तो संरचनात्मक समायोता बोलते हैं उसको हम। क्या बोला हमने उसको, संरचनात्मक समायोजन कहलाते हैं या संरचनात्मक समायोता कहलाते हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा। In addition to straight and branch carbon chains, some compounds have carbon atoms arranged in the form of a ring. कभी कभी क्या होता है, एक तो हमने स्ट्रेट दिखा दी, सीधी श्रृंखला में दिखाया अभी, ठीक है, ये वाला सीधी श्रृंखला थी, उसके बाद ब्रांच दिखाई हमने, इसके साथ कार्बन एटम जोड़ा था तो ये ब्रांच हो गई। इसके अलावा क्या होता है, हमारे पास कुछ रिंग में भी आते हैं, ठीक है, तो उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। For example cyclohexane the molecular formula C six H twelve and the following structure, ठीक है, जो साइक्लोहेक्सेन था उसका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर था, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला वो क्या हमारे पास सी सिक्स एच ट्वेल्व है। तो इसकी संरचना कैसे बनेगी उसको मैं दिखा देता हूँ। Carbon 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 और इस, ठीक है, तो इस ढंग से क्या होगी, इसकी संरचना बनेगी। हेक्सागन बना है ना, हेक्सागन, एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन एटम क्या कर दिए हमने इसमें रिंग के फॉर्म में क्या कर दिए, अटैच्ड कर दिए, ठीक है। इसको मैं थोड़ा ऊपर बनाता हूँ ताकि इसमें हाइड्रोजन एटम भी जोड़ सकूँ। एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये क्या होगा, कार्बन का एक कार्बन एटम दूसरे कार्बन से बॉन्डेड होगा। अब इनकी वैलेंसी को सेटिस्फाइड करने के लिए क्या करेंगे हम, हाइड्रोजन एटम इसके साथ बॉन्डेड करेंगे। <clears throat> देखो मैं पहले बता चुका हूँ, अब इसमें कितने हाइड्रोजन एटम जुड़ेंगे ये इनकी अष्टक जो नियम है, ऑक्टेट जो रूल है उसके हिसाब से देख सकते हैं। बाहरी कक्षा में कार्बन का इलेक्ट्रॉन विन्यास क्या है, दो चार, बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है, तो चार इलेक्ट्रॉन याद रखिएगा, उसमें से जितना ऑक्टेट के लिए चाहिए उसको हम जोड़ते जाएंगे।
इससे स्टार्ट कर रहे हैं हम सबसे पहले ये वाला कार्बन एटम से, ठीक है। इसको देखिएगा, इसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ। तो इस कार्बन के चार अपने थे, पांचवा यहाँ से आया, छठा यहाँ से आया, कितने हो गए छह। अब बचे कितने, दो, कितने बचे दो। तो पहला हाइड्रोजन एटम हमने इस पर ये जोड़ दिया, ये हाइड्रोजन एटम हमने ये जोड़ दिया, तो ये कार्बन का ऑक्टेट क्या होगा कंप्लीट। चार पहले थे, पाँच छः पाँच छः सात आठ, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, ठीक है। उसके बाद हम इस कार्बन की बात करते हैं, इसको ले लो मान लो, तो इस कार्बन के भी चार अपने थे, दो ये आए, पांचवा ये आया, छठा ये आया, सातवां कौन सा आया, सातवां ये हो गया और आठवां ये वाला हो गया, ठीक है। तो आठ ऑक्टेट क्या हो गया इसका भी कंप्लीट हो गया, ठीक है, ये हमने दिखा दिया। इस कार्बन की बात करते हैं तो चार अपने थे, दो कार्बन एटम से आए छः हो गए, दो हाइड्रोजन से आए आठ हो गए। इस कार्बन के चार अपने थे, दो कार्बन एटम से आए छः हो गए, दो हाइड्रोजन से आए आठ हो गए। चार अपने थे, दो कार्बन से आए छः और दो हाइड्रोजन से आठ। चार अपने थे, दो कार्बन एटम से आए, दो हाइड्रोजन एटम से लिए हमने आठ हो गए। तो इस ढंग से क्या होगी, इस साइक्लोहेक्सेन की क्या होगी संरचना बन जाएगी, ठीक है। तो कार्बन और कार्बन के बीच क्या सिंगल बॉन्ड और सी सिक्स एच ट्वेल्व जो बना था, सी सिक्स एच ट्वेल्व जो बना था उसकी हमने यहाँ पर संरचना देखी। तो ये जो संरचना होती है इसे क्या बोलते हैं हम, रिंग फॉर्म, ठीक है। रिंग देखा ना आपने, ये क्या थी, रिंग के जैसे बनाई थी, साइक्लिक फॉर्म थी। Can you draw the electron dot structure of cyclohexane, ठीक है, electron dot structure of cyclohexane का बना सकते नहीं बना सकते, आपसे पूछ रहा है। Straight chain, branch chain and cyclic carbon compounds in भी सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड, ठीक है। जो हमारे पास क्या होगी, जो साइक्लिक होगी, स्ट्रेट्स होगा या जो ब्रांच होगा या साइक्लिक होगा, वो क्या हो सकते हैं, सैचुरेटेड भी हो सकते हैं और अनसैचुरेटेड भी हो सकते हैं। देखो साइक्लोहेक्सेन का आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है, तो इसको मैं देखो एक दो, दो कार्बन एटम का दिखाता हूँ खाली, ठीक है। देखो ये कार्बन एटम और ये कार्बन एटम देखा हमने। देखो इस कार्बन की बात करें तो इस कार्बन को देख लेते हैं हम, इस कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन हैं अपने, कौन कौन से देखो, एक दो तीन चार, तो ये चार इलेक्ट्रॉन इस कार्बन एटम के अपने हैं। वैसे क्या है, ये कार्बन एटम लिखा हमने, तो इस कार्बन एटम में की चार इलेक्ट्रॉन दिखाया हमने, एक दो तीन चार, ये चार इलेक्ट्रॉन इस कार्बन एटम के हैं, ठीक है। अब देखो अब हम क्या करेंगे, इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना रहे हैं, तो प्रत्येक कार्बन एटम के साथ क्या है, दो दो हाइड्रोजन एटम थे, तो एक हाइड्रोजन एटम हमने यहाँ लिखा है, तो इलेक्ट्रॉन को डॉट डॉट से दिखा दिया हमने इसका स्ट्रक्चर, ये हाइड्रोजन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया, ठीक है। वैसे ही हम यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन एटम दिखाएंगे, इलेक्ट्रॉन इसका इलेक्ट्रॉन ये दिखा दिया हमने, तो ये हाइड्रोजन भी क्या होगा, डबल सिस्टम में कंप्लीट हो जाएगा। वैसे हमने ये हाइड्रोजन एटम दिखाया, ये वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, तो ये दिखा दिया हमने इसको, ये हाइड्रोजन एटम ये वाला, तो ये कंप्लीट, ठीक है, इस से दिखाएंगे। अब मान लो इस कार्बन एटम को, इस कार्बन एटम को क्या करना है, आप इसकी अब स्ट्रक्चर बना रहे हैं, तो इसका देखो कहाँ पर आएगा टोटल ये, अब देखो इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, दो चार छः, छह इलेक्ट्रॉन हो गए और सातवें ही था, आठवां भी कंप्लीट नहीं हुआ, तो आठवां इलेक्ट्रॉन वो कहाँ से आएगा, यहाँ पर एक कार्बन एटम फिर आएगा, तो वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा, ठीक है। इस कार्बन के भी हम कितने इलेक्ट्रॉन दिखाएंगे, चार इलेक्ट्रॉन, तो ये कार्बन एटम लिया हमने, ये कार्बन एटम, तो इसके चार इलेक्ट्रॉन दिखाए, कौन कौन से देखो, एक हमने ये लिखा हुआ है, दूसरा हमने ये लिखा, तीसरा ये लिखा, चौथा ये लिखा, चार लिख दिए। अभी क्या करेगा, इस कार्बन को बात करें तो कार्बन का ऑक्टेट क्या हो गया होगा, कंप्लीट, ठीक, इस कार्बन का ऑक्टेट क्या हो गया होगा कंप्लीट। कैसे देखो, दो चार छः आठ, वैसे ये भी कार्बन भी क्या कर सकते हैं। तो इस ढंग से क्या होगा, आगे आप इसको हाइड्रोजन एटम और कार्बन एटम क्या कर सकते हैं, इससे जोड़ते हुए जा सकते हैं। ठीक है, तो इस ढंग से हम इसके इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर को बना सकते हैं। For example benzene C six H six has the following structure. Benzene का फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स। इसको याद रखिएगा, कभी कभी पूछ लेता है कि बेंजीन का स्ट्रक्चर क्या होता है करके। अब देखो यहाँ पर भी क्या होता है, कार्बन और कार्बन के बीच क्या होता है, सिंगल और डबल बॉन्ड होता है। कार्बन और कार्बन के बीच क्या होगा, सिंगल और डबल बॉन्ड होगा। तो एक कार्बन लिखा, दूसरा कार्बन एटम, तीसरा कार्बन एटम, चौथा, पांचवा, छठा कार्बन एटम। तो ये हमने छह कार्बन एटम लिख दिए। अब यहाँ पर हाइड्रोजन एटम कितने, छह। तो प्रत्येक कार्बन एटम के साथ हम एक एक हाइड्रोजन एटम जोड़ देंगे। इलेक्ट्रॉन नहीं दिखाता हूँ मैं, इसे सिंगल बॉन्ड से दिखाता हूँ। ये हाइड्रोजन एटम इसके साथ जोड़ा, ये हाइड्रोजन इसके साथ जोड़ा, ये हाइड्रोजन एटम इसके साथ जोड़ा, ये हाइड्रोजन इसके साथ, ये हाइड्रोजन इसके साथ दिखाया हमने, और ये हाइड्रोजन इसके साथ दिखा दिया। ठीक है, अब देखो कार्बन की वैलेंसी चेक करो, यहाँ से चलते हैं, कार्बन और फर्स्ट इसको मान लेता हूँ। ठीक है, तो इसको काउंट करें, देखो मैं नेम करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। कार्बन को मैंने नाम दे दिया एक दो तीन चार पाँच छः। पहला कार्बन एटम देखो, कार्बन की वैलेंसी चेक करो तो कितने हैं, चार कार्बन के अपने होते हैं, पांचवा यहाँ से आया, छठा यहाँ से आया, सातवां यहाँ से आया, तो कितना चाहिए अभी, एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए। तो हमने क्या कर दिया, इस कार्बन और इस कार्बन के बीच क्या कर दिया, डबल बॉन्ड। तो यहाँ पर हमने एक डन किया। अब देखो कार्बन को काउंट करो, चार कार्बन के अपने थे, पांचवें आ गया, छठा आ गया, ठीक है, छह हो गए, और दो यहाँ से आ गए, छह और दो कितना हो गया, आठ। इस कार्बन को भी क्या होगा, इस कार्बन की भी आठ हो गई, लेकिन इस कार्बन तो यहाँ पर फिर डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ पर फिर डबल बॉन्ड आएगा। ठीक है, तो इस ढंग से हम इसको दिखाते हैं। कहाँ कवर कर रहे हैं हम, एक कार्बन एटम को छोड़ के, तो पहला और दूसरे के बीच, फिर तीसरा और चौथे के बीच यहाँ लिखेंगे हम इसको, फिर यहाँ दिखाएंगे। तो इस ढंग से क्या होगा, बेंजीन का स्ट्रक्चर बनाया जाता है। ठीक है, इसी तरीके से आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी क्या कर सकते हैं, इसका बना सकते हैं। All these carbons which contain just carbon and hydrogen are called hydrocarbons. ठीक है, ऐसे कार्बन जिसमें केवल कार्बन हो और हाइड्रोजन होगा, जिसमें केवल कार्बन होगा और हाइड्रोजन होगा, तो उन्हें क्या बोलते हैं हम, हाइड्रोकार्बन्स बोलते हैं। ठीक है, उन्हें क्या बोल रहे हैं हम, हाइड्रोकार्बन्स। किन किन को बोल रहे हैं हम, जिसमें केवल कार्बन और हाइड्रोजन होगा तो उन्हें क्या बोल दिया हमने, हाइड्रोकार्बन्स कह रहे हैं हम। Among these the saturated hydrocarbons are called alkenes. जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम, एल्केन के नाम से जानते हैं। The unsaturated hydrocarbons which contain one or more double bond are called alkenes. ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें एक या एक से ज्यादा डबल बॉन्ड होंगे, मतलब डबल बॉन्ड होगा, द्विआबंध होंगे, त्रिआबंध होंगे, दो बंध होंगे, डबल बॉन्ड ये हो जाएगा कार्बन और कार्बन के बीच, ट्रिपल बॉन्ड कार्बन के बीच, इस ढंग से दिखाएंगे हम। तो इन्हें क्या बोलते हैं हम, अनसैचुरेटेड बोलते हैं। ठीक है, अनसैचुरेटेड एल्कीन्स बोलते हैं। Those containing one or more triple bond are called alkynes. ठीक है, जिसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा तो उन्हें क्या बोलेंगे, अल्काइन। कार्बन और कार्बन के सिंगल बॉन्ड तो एल्किन होगा, कार्बन और कार्बन के बीच डबल बॉन्ड तो इसे एल्किन बोलेंगे, कार्बन और कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड होगा तो इसे क्या बोलते हैं हम, अल्काइंस। ठीक है, इसको याद रखिएगा।
Why sorry willyoubemyfriend, क्या आप मेरे दोस्त हैं, क्या हिंदी हुआ इसका, या मुझसे दोस्ती करोगे, सॉरी मुझसे दोस्ती करेंगे, विल है ना, will you me you be my friend, क्या आप मुझसे दोस्ती करेंगे। देखो कार्बन की बात कही है, कार्बन कैसे बॉन्डिंग करता है तो उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया। Carbon seems to be a very friendly element. Carbon क्या अपने आप में बहुत ज़्यादा मैत्रीपूर्ण व्यवहार वाला तत्व है। So far we have been looking at compound of carbon and hydrogen. हमने इस तरीके से क्या देखा, कार्बन के बहुत सारे एग्जाम्पल किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ देखे। तो कार्बन और हाइड्रोजन के बहुत सारे यौगिकों को क्या क्या हमने डिस्कस किया है। But carbon also forms bonds with other elements such as halogen, oxygen, nitrogen and sulphur. तो कार्बन हाइड्रोजन के साथ तो बॉन्डिंग करता ही करता है, उसके अलावा कार्बन हेलोजन के साथ भी, ठीक है, नाइट्रोजन के साथ भी, ऑक्सीजन के साथ भी, सल्फर के साथ भी क्या कर सकता है, बॉन्डिंग कर सकता है। In a hydrogen hydrocarbon chain one or more hydrogen atom can be replaced by these elements such as that the valency of carbon remains satisfied. तो जो हाइड्रोकार्बन होते हैं उसमें एक या एक से ज़्यादा जो हाइड्रोजन एटम होंगे उनको हटा दिया जाएगा, उसकी जगह पर ये जो समूह होंगे जैसे क्लोरीन आ गया, ब्रोमीन आ गया, या फिर हेलोजन आ गया, ऑक्सीजन आ गया, नाइट्रोजन आ गया, सल्फर आ गया, ठीक है, कोई भी एलिमेंट क्या हो सकता है उससे जुड़ा रहेगा और उसकी वैलेंसी क्या होगी, सेटिस्फाइड होगी। In such compounds the element replacing hydrogen is referred to as a heteroatom. जहां पर हाइड्रोजन हट गया उसकी जगह कोई दूसरा एटम आ गया, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं हम, हेटेरो एटम बोलते हैं, ठीक है। विषम परमाणु के अंतर्गत उसको हम रखते हैं, ठीक है। विषम परमाणु हो गया ना, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन आ गया या दूसरा परमाणु क्या हो गया उससे बॉन्डेड कर दिया हमने, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं हम, हेटेरो एटम के अंतर्गत प्लेस किया जाता है। These heteroatoms confer specific properties of the compound regard, regardless of the length and nature of the carbon chains and hence are called functional group. अब जो हमने क्या किया, एक दूसरा क्या किया हमने उस पर ग्रुप अटैच किया, ठीक है। हमने क्या किया, जैसे मान लो एग्जांपल भी देता हूँ साथ साथ, ये हमारे पास मीथेन का स्ट्रक्चर था, ये क्या हमारे पास मीथेन का स्ट्रक्चर है। मान लो इसमें हमने ये हाइड्रोजन एटम हटाया, इसकी जगह क्या जोड़ दिया, क्लोरीन एटम जोड़ दिया, तो ये अलग एटम जो होगा इसे क्या बोलेंगे हम, हेटेरो एटम। अब इस कंपाउंड की जो गुणधर्म होंगे वो इस सी एल एटम जो जुड़ा हुआ है इसके बेस पर डिफाइन किए जाएंगे। या मान लो हमने हाइड्रोजन की जगह क्या जोड़ दिया, ओ एच जोड़ दिया, तो ओ एच क्या होता है, अल्कोहलिक ग्रुप, तो ये क्या करेगा, इसके गुणधर्म को रिप्रेजेंट करेगा, तो इसे क्या बोलते हैं हम, फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं, ठीक है। जो क्या करेगा, उस कंपाउंड की जो प्रॉपर्टीज होंगी, गुणधर्म होंगे, उनको बताएगा, तो उसे क्या बोलते हैं हम, फंक्शनल ग्रुप, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम, प्रक्रियात्मक समूह या क्रियात्मक समूह भी बोलते हैं इसको हम।
Some important functional groups are given in table 4.3। 4.3 है, टेबल है, तो यहाँ पर कुछ हमारे पास क्या है, फंक्शनल ग्रुप के उदाहरण हमें दिए गए हैं। पहला हमारे पास है यहाँ पर हेटेरोएटम, फंक्शनल ग्रुप और formula of the functional group, ठीक है। तो तीन अलग अलग कैटेगरी दी है। क्लोरीन और ब्रोमीन, सी एल क्या होता है क्लोरीन, और बी आर क्या होता है ब्रोमीन, तो इसको यहाँ पर दिखाया गया है। तो इसे क्या बोलते हैं हम, हेलो ग्रुप्स, ठीक है, हेलोजन होते हैं ना, तो सेवनटीन ग्रुप के जो मेंबर होते हैं उन्हें हम हेलोजन्स बोलते हैं, तो इन्हें क्या बोलते हैं हम, हेलो कंपाउंड। तो क्लोरो और ब्रोमो क्या यहाँ पर अटैच किया है, तो इसके फॉर्मूले क्या है, देखो सब्स्टिट्यूएंट क्या होगा, इसका फंक्शनल ग्रुप क्या होगा, dash C L, dash C L, dash B R, dash iodine, ठीक है, डैश ब्रोमीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन तो लिख दिया हमने, फ्लोरीन को लिख दिया हम एफ, तो ये क्या होगा, इसके साथ बॉन्डेड होगा। तो इन एलिमेंट को क्या बोलते हैं हम, हेलोजन्स। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन हेटेरोएटम होगा, तो ऑक्सीजन अगर हेटेरोएटम होगा तो उसके साथ क्या क्या हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है, तो डैश ओ एच, ठीक है, जैसे अभी मैंने बताया C H three O H, ठीक है, मिथेनॉल होता है। एल्डिहाइड हो सकता है तो dash C H three C H O, तो ये सी एच ओ ग्रुप क्या कहलाता है, सी एच ओ है, तो सी एच ओ ग्रुप क्या कहलाता है, एल्डिहाइड ग्रुप कहलाता है, ठीक है। इसको I P S C में नाम क्या आएगा उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। कीटोनिक ग्रुप क्या होता है, डैश सी ओ, देखो हमने लिखा डैश कार्बन एटम, इसके साथ क्या होगा, ऑक्सीजन एटम जुड़ा हुआ रहेगा, तो ये कौन सा ग्रुप है, कीटोन ग्रुप है, इसको याद रखिएगा। कार्बोक्सिलिक ग्रुप, तो डैश इस ढंग से क्या करते हैं हम, कार्बोक्सिलिक समूह को क्या करते हैं, राइट करते हैं, ठीक है। तो ये क्या, क्या हमारे पास जो कार्बोक्सिलिक एसिड है, आपने नाम सुना होगा मिथेनोइक एसिड, ठीक है, एसिटिक एसिड, विनेगर तो नाम सुना होगा, तो विनेगर में यही कंपाउंड क्या होता है, अटैच रहता है, ठीक है। तो इस ढंग से क्या होगा हमारे पास, बॉन्डेड रहेंगे। फ्री वैलेंसी और valencies of the group are shown by the single line, ठीक है, जहां पर भी जो कंपाउंड होंगे उनकी जो वैलेंसी होगी, ठीक है, उसको हम किससे, एक सिंगल लाइन से, एकल आबंध से क्या करते हैं, दिखाते हैं। The functional group is attach to the carbon chains through this valency by replacing one hydrogen atom और एटम्स, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, जो वैलेंसी होगी, मतलब जो हाइड्रोजन एटम होगा उस हाइड्रोजन एटम को हम वहां से हटा देंगे, उसकी जगह क्या करेंगे, कोई ग्रुप, ठीक है, समूह, जैसे हमने लिखा C H O group, O H, C L, dash C O, carbon group, ester, बहुत होते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ ही देर के, तो उसको क्या करेंगे हम उसके साथ अटैच कर देंगे। थैंक यू। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब।